राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है नियम। मम्मी जी, मम्मी जी, इधर आइए ना। स्नेहा धीरे से अपनी सासू माँ सुरेखा जी से कहा, क्या बात है बहू, ऐसी क्या बात है जो उधर बुला रही है, इधर ही आकर बोल ले। आखिर सुरेखा जी ने भी तुनकते हुए जवाब दिया, ये उनकी शान के खिलाफ जो थी कि बहू उन्हें अपने पास जो बुला रही थी। नहीं नहीं, आप ही इधर आइए, कुछ जरूरी काम है। स्नेहा ने हिचकते हुए कहा तो अपने दोनों भाइयों के बीच बैठी सुरेखा जी को उठकर अपनी बहू के पास जाना ही पड़ा। पर इतने में दोनों मामा जी ये कहकर रवाना हो गए कि हम थोड़ी देर बाहर से घूमकर आते हैं। जैसे ही सुरेखा जी स्नेहा के पास पहुंची तो लगभग स्नेहा को डांटते हुए बोली, हाँ बोल क्या है, चैन नहीं है तुझे भी जो मुझे बुला लिया। इतने दिनों बाद मेरे भाई घर आए हैं, पर तुझसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा है। सुरेखा जी चिढ़ चिढ़ाते हुए बोली, मम्मी जी वो मैं ये कह रही थी कि मैं पीरियड हो गई हूँ, रसोई में नहीं जा सकती। स्नेहा ने हिचकते हुए कहा, क्या? सुरेखा जी के मुंह से क्या इतनी जोर से निकला कि जैसे किसी ने बम फोड़ दिया हो। हे भगवान, तुझे भी अभी बैठना था, अब घर के काम कैसे होंगे, अभी तो कुछ भी काम नहीं हुआ है, इसीलिए कहती हूँ सुबह जल्दी उठकर काम कर लिया करो। पर मम्मी जी मैं तो सुबह चार बजे से ही उठी हूँ, तब से मैं काम में लगी हूँ। स्नेहा ने कहा, हाँ रहने दे रहने दे, सब पता है मुझे, धीरे धीरे हाथ पैर चलाती है और कुछ नहीं, काम ही क्या होता है तुझसे, बस टाइम पास करती रहती है। सुरेखा जी ने स्नेहा को झिड़कते हुए कहा, पर स्नेहा को बिल्कुल बुरा नहीं लगा, क्योंकि उसे पता था कि सारे काम अब सासू माँ खुद ही संभालने वाली है। जो काम बहू के लिए कुछ भी नहीं होता है वो सासू माँ के लिए बहुत सारा होता है। खैर स्नेहा तो अपने कमरे में चली गई, लेकिन सुरेखा जी उनका तो अभी भी सिर चकरा रहा था। हाय राम, कितना काम पड़ा है, कैसे करूंगी मैं। खैर मिलते हैं पहले इस परिवार से। सुरेखा जी और सुरेश जी के तीन बेटे हैं। बड़े बेटे संजीव की शादी स्नेहा के साथ एक साल पहले ही हुई है, जबकि दो छोटे बेटे विनोद और विवेक हैं, जो अभी अपने कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर रहे हैं और फिलहाल घर पर रहकर अपने कॉलेज के प्रोजेक्ट तैयार कर रहे हैं। यूं तो छोटा सा परिवार है, पर सुरेखा जी कई नियमों को मानने वाली है। उसमें से पीरियड की छुआछूत को तो बहुत मानती हैं वो। पीरियड के दिनों में तीन दिन तक रसोई में ना काम करने का तो नियम ही है। साथ ही साथ पीरियड के दिनों में घर के पुरुषों के कपड़ों को भी हाथ नहीं लगाने देती। उनका मानना है कि पीरियड के दिनों में पुरुषों के कपड़ों को हाथ लगाओ तो वो अशुद्ध हो जाते हैं।
स्नेहा की शादी के पहले तो घर में नौकरानी भी थी, जो उसकी शादी के बाद हटा दी गई। हालांकि सुरेश जी ने इसके लिए मना किया था, पर सुरेखा जी ने ये कहकर उन्हें चुप करा दिया कि अपने घर में काम ही कितना होता है। अब स्नेहा ही सारी काम करती है, क्योंकि कपड़े मशीन से हर दो दिन धुलते हैं, इसीलिए सबके कपड़े भी स्नेहा ही धोती है। जबकि पहले अपने कपड़े तीनों भाई मिलकर हर संडे को धो लिया करते थे। जब स्नेहा पीरियड से होती है तो तीन दिन घर में मशीन नहीं लगती है। वो कपड़े स्नेहा चौथे और पांचवें दिन थोड़ा थोड़ा करके धो लेती है। लेकिन आज कल रात को ही दोनों मामा जी वाराणसी से यहाँ अपनी बहन से मिलने आए हुए थे। रात को स्नेहा ने उनकी अच्छे से आवा भगत की। सुबह चार बजे उठकर फटाफट साफ सफाई करके दोनों मामा जी के पसंद के अनुसार नाश्ते की तैयारी की। इसी में सुबह के दस बज गए। स्नेहा ने सोचा था कि आज मशीन नहीं लगाएगी क्योंकि काम बहुत है, पर सुरेखा जी ने जाकर सभी कपड़े साथ ही दोनों मामा जी के कपड़े भी भिगो दिए। जब स्नेहा ने कहा, मम्मी जी मैं तो सोच रही थी कि मशीन कल लगा लेंगे, आज काम बहुत ज्यादा है, तो सुरेखा जी ने बड़ी बेपरवाही के साथ कहा, अरे कपड़े तो मशीन धोएगी, तुम्हें क्या परेशानी है? और फिर मेरे दोनों भाई क्या घर जाकर अपने कपड़े धोएंगे, अच्छा लगता है क्या? और वैसे भी काम ही कितना है हमारे घर में, दो लोगों का काम ही तो बढ़ा है, वो कोई काम है भला, सबके साथ ही उनका भी काम हो जाएगा। दो चार कपड़े ही तो है। आगे स्नेहा कुछ कह नहीं पाई। अभी नाश्ता खिलाकर रसोई की स्लैब साफ ही कर रही थी कि सुरेखा जी रसोई में आई और बोली, बहू एक काम करना, खाने में दाल बाटी चूरमा, कढ़ी मसाला बाटी और चटनी बना लेना, दोनों मामा जी को बहुत पसंद है। फिर सिंक में पड़े जूठे बर्तनों की तरफ देखकर बोली, अरे दो चार बर्तन ही तो होते हैं, इन्हें भी साथ ही साथ धो लिया करो, जो इतने इकट्ठे ना हो। दो चार बर्तन, यहाँ तो पूरा सिंक भरा पड़ा था। स्नेहा ने सोचा कि पहले खुद नाश्ता कर लूं, बाद में बर्तन धो लूंगी। खुद के लिए नाश्ता लेकर कमरे में गई ही थी कि उसे लगा कि वो पीरियड हो गई है। बस इसी बात की खबर सुनकर सासू माँ के हाथ पांव फूल गए, पर अब तो काम करना ही था, नियम उनके खुद के बनाए हुए थे, इसीलिए रसोई में गई। सबसे पहले नजर सिंक में भरे हुए जूठे बर्तनों की तरफ ही गई तो लगभग चिल्लाते हुए बोली, हे भगवान, पूरा सिंक भर के रखा है, ऐसा नहीं कि हाथ की हाथ बर्तन धोती जाए अब इस अंबार को मैं धोऊं। कैसे निकम्मी बहू मेरे पल्ले पड़ी है, कोई काम समय पर नहीं करती। स्नेहा को सब कुछ सुनाई दे रहा था, पर वह फिर भी चुप थी। उसे पता था कि अब तीन दिन यही होने वाला है। बर्तन धोते धोते ही सुरेखा जी को याद आया कि अभी तो उन्होंने कपड़े भी भिगोए हुए थे, अब तो उन्हें चक्कर ही आने लग गए। आधे बर्तन को ऐसे ही बीच में छोड़कर पहले मशीन लगाने के लिए गई। उसमें भी मशीन में कपड़े डालती जा रही थी और बड़बड़ाती जा रही थी, हे भगवान, ये कपड़ों का इतना ढेर क्यों इकट्ठा कर लेते हैं? साथ के साथ क्यों कपड़े नहीं धोते? घर में नौकर लगे हैं क्या इनके कपड़े धोने के लिए? कपड़े मशीन में डालकर रसोई में दोबारा आकर बर्तन धोने लगी, पर फिर भी बड़बड़ाना बंद ही नहीं हो रहा था। इतने में सुरेश जी बोले, अरे क्या हो गया तुम्हें, क्यों चिल्ला रही हो इतना? देखो जी, मेरे पास वैसे भी बहुत काम है, मुझसे इतने लोगों का खाना नहीं बनेगा। दोपहर का खाना बाहर से मंगवा लो, इंसान हूँ मशीन नहीं हूँ। अपनी पत्नी की बात सुनकर सुरेश जी मंद मंद मुस्कुराए और बोले, अच्छा कहाँ इतना काम है, अरे थोड़ा सा तो काम है हमारे घर में। उनकी बात सुनते ही सुरेखा जी नस नस में गुस्सा दौड़ने लगा। देखा नहीं आपने या देखना नहीं चाहते, सिंक पूरा भरा पड़ा है, कपड़ों का अंबार लगा पड़ा है और ऊपर से इतने लोग का खाना, मैं अकेली क्या क्या करूंगी, इंसान हूँ कोई मशीन नहीं हूँ। तभी सुरेश जी बोले, यही बात तुमने बहू के लिए सोची कभी, जिससे तुम सिंक भरा हुआ कह रही हो? तुम्हारी भाषा में वो बहू के लिए दो चार बर्तन ही होते हैं, जो तुम्हारे लिए इतने लोगों का खाना है वो बहू के लिए चार लोगों का होता है। जो कपड़े तुम्हें अंबार नजर आते हैं वो कपड़े तो बहू के लिए मशीन धोती है। सास करे तो काम दुगुना हो जाता है और बहू करे तो वही काम कम हो जाता है। क्या एक ही काम दो लोगों के लिए अलग अलग होते हैं क्या? सुनकर सुरेखा जी के हाथ वहीं के वहीं रुक गए। गलत तो कह नहीं रहे थे सुरेश जी। सुरेखा जी को चुप देखकर सुरेश जी ने कहा, देखो सुरेखा, मैं ये नहीं कहता कि बहू को बेटी मानो, क्योंकि ये सब कहने की बातें होती है। बहू और बेटी के बीच में एक महीना अंतर होता है, पर बहू को बहू ही मान लो। प्यार और सम्मान की हकदार तो वो भी होती है और उससे भी मदद की जरूरत होती है, क्योंकि वह भी इंसान ही है, मशीन नहीं है। सही कहा जी, मैंने मेड को हटाकर अच्छा नहीं किया। सुरेश जी की बात सुनकर सुरेखा जी धीरे से बोली, चलो तुम्हें समझ तो आया, सुरेश जी ने कहा तो सुरेखा जी बोली, पर इस समझदारी का अभी क्या करूं? मेड तो इतनी जल्दी आने से रही, सारा काम फैला है, कैसे करूं मैं, मुझसे तो नहीं हो पा रहा है। उनकी बात सुनकर सुरेश जी ने सलाह दी, देखो मशीन से पहले भी कपड़े धुलते थे और तुम्हारे बेटे ही धोते थे। फिलहाल दो बेटे घर में बैठे हैं, उनको बोलो वो मदद कर देंगे। रही बात खाना बनाने की, तो मैं खाना बाहर से मंगवा देता हूँ, कहकर सुरेश जी बाहर हॉल में आ गए। उस दिन सबने मिलकर घर का सारा काम किया, खाना बाहर से मंगवा लिया गया। पर इस कम ज्यादा के चक्कर में ये तो फायदा हुआ कि घर में मेड वापस लगा दी गई। स्नेहा ने दिल ही दिल में खुश होते हुए अपने ससुर जी को धन्यवाद किया। और रही बात बहू के तीन दिन आराम की, तो पूरे महीने काम करने वाली महिला को तीन दिन रसोई में आराम मिल जाए तो हर्ज ही क्या है। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। धन्यवाद। और इस कहानी पे आपकी क्या राय है हमें comment करके जरूर बताना। जय श्री कृष्णा दोस्तों, हरि बोल।